हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस video में आज हम करेंगे mock test number 9 Haryana police, Delhi police और DSSSB तीनों ही एग्जाम के लिए। ओके, कंप्लीट mock-test जो है आप परीक्षा ऐप से खरीद सकते हैं Delhi police और Haryana police के लिए, जिस पे आपको 40% का ऑफ मिलेगा अगर आप हमारी TOPPERS40 कोड को यूज़ करेंगे तो। ठीक है, इसके अलावा आप CTET के लिए अगर टेस्ट सीरीज चाहते हैं, जो एग्ज़ाम होगा आगे CTET का, उसके लिए अगर आप टेस्ट सीरीज चाहते हैं तो वो भी जो है आप परीक्षा ऐप से खरीद सकते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following dynasty was found by Bimbisara. Bimbisara जो थे, इनमें से किस राजवंश के संस्थापक थे? नंदवंश, मौर्य वंश, हर्यक वंश या फिर गुप्त वंश। बिंबसार के बारे में बताना है कि बिंबसार किस राजवंश के संस्थापक थे। तो देखते हैं, देखिए नंद वंश के संस्थापक कौन थे? महापद्मानंद। ठीक है, मौर्य वंश की स्थापना की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने। हर्यक वंश, हर्यक वंश के संस्थापक कौन थे? बिंबसार, जिनका पुत्र था अजात शत्रु। ठीक है, और गुप्त वंश की स्थापना की थी श्रीगुप्त ने। ठीक है, और गुप्त वंश का जो है पहला प्रथम प्रतापी राजा पूछा जाता है तो कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम। ठीक है, वैसे संस्थापक थे श्री गुप्त। ओके, तो राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे वो हो जाएगा हर्यक वंश। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखिए, What was the another name of Quit India Movement? Bharat छोड़ो आंदोलन जो हुआ था उसका दूसरा नाम क्या था? भारत छोड़ो आंदोलन का दूसरा नाम जो है बताना है। अगस्त क्रांति, non cooperation, civil disobedience, no option is correct. तो देखिए क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में हुआ था अगस्त में। ठीक है, तो इसको और किस नाम से जाना जाता है? अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, in which session Congress party was split. किस स्तर में कांग्रेस पार्टी का विभाजन हुआ था? सूरत 1906 में, लाहौर 1909, मद्रास 1908, नो ऑप्शन इज करेक्ट। ठीक है, तो देखिए कांग्रेस पार्टी का जो विभाजन हुआ था वो 1907 में हुआ था।
ठीक है, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो विभाजन हुआ था वो 1907 में हुआ था सूरत अधिवेशन में। ठीक, जिसमें जो है दो दल बन गए थे, एक गरम दल बन गया था और दूसरा नरम दल बन गया था। ठीक है, तो यहाँ पे जो है सूरत 1906 दिया गया है और जो इसका राइट आंसर जो माना गया था पेपर में वो सूरत 1906 ही जो है उन्होंने सही माना था। ठीक है, लेकिन सूरत जो अधिवेशन हुआ था ये 1907 में हुआ था। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए, where is the Salar Jung museum situated. Salar Jung museum के बारे में बताना है कि ये कहाँ पर है, पटना, हैदराबाद, लखनऊ या मुंबई। तो देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, सलार जंग जो संग्रहालय है ये कहाँ पर है, हैदराबाद में है। तो सेकंड ऑप्शन जो है सही होगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, where did the development of miniature painting of Indian heritage not happen at the following. भारतीय विरासत के लघु चित्रों का विकास जो है इनमें से कहाँ पर नहीं हुआ था? मेवाड़, जूनागढ़, किशनगढ़, बूंदी। जो भारतीय विरासत के लघु चित्र हैं उनका विकास पूछा है कि इनमें से कहाँ पर नहीं हुआ था। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे किशनगढ़ में। थर्ड ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट देखिए, in which state is located the Lipulekh pass. Lipulekh दर्रा बतानी है कि किस राज्य में है, सिक्किम में, उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश या जम्मू एंड कश्मीर। लिपुलेख दर्रा, तो लिपुलेख दर्रा किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। तो सेकंड ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, उत्तराखंड। नेक्स्ट देखिए, जम्मू और कश्मीर में केसर खेती के लिए कौन सा स्थान है जो बहुत प्रसिद्ध है? Which of the following place in Jammu and Kashmir is known for known for saffron cultivation. केसर की खेती के लिए जो फेमस है, पैम्पोर, कश्मीर, जम्मू या लद्दाख। तो देखिए जम्मू और कश्मीर में केसर खेती के लिए जो स्थान प्रसिद्ध है वो है पंपोर। फर्स्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा क्षेत्र है जो पश्चिमी विक्षोभ से वर्षा प्राप्त करता है? केरला, तमिलनाडु, पंजाब या Karnataka. Which of the following region receive rainfall by western disturbances. देखिए पश्चिमी विक्षोभ से जो वर्षा होती है वो कहाँ पर होती है? उत्तर भारत के हिस्सों में होती है, उत्तरी भारत में जो है वो आ, होती है पश्चिमी विक्षोभ के कारण। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे उत्तर भारत में कौन सा है, पंजाब है सिर्फ। ठीक है, तो राइट आंसर यहाँ पे पंजाब हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, which one of the following mineral has another name called brown diamond. इनमें से कौन सा खनिज है जिसका दूसरा नाम भूरा हीरा है, ब्राउन डायमंड जिसे कहा जाता है? मीका, आयरन, मैग्नीज या फिर लिग्नाइट।
तो राइट आंसर हो जाएगा ब्राउन डायमंड कहा जाता है लिग्नाइट को। फोर्थ ऑप्शन जो है यहाँ पे सही होगा, लिग्नाइट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, which of the following part receive the first monsoon in summer. Bharat का मतलब कौन सा भाग है जो सबसे पहले मानसून प्राप्त करता है, मतलब शुरुआत वहीं से होती है मानसून की। हिमालय, मेघालय प्लेटो, वेस्टर्न घाट या ईस्टर्न घाट। तो कौन करता है सबसे पहले मानसून प्राप्त? वेस्टर्न घाट, पश्चिमी घाट पे जो है सबसे पहले मानसून आता है। तो राइट आंसर हो जाएगा वेस्टर्न घाट। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, the spherical shape of rain drops is due to. जो बारिश की बूंदें गोल होती हैं उसकी वजह क्या है? विस्कोसिटी, इलास्टिसिटी, फ्रिक्शन या फिर surface tension. The spherical shape of rain drop is due to surface tension जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए, which of the following is not one of the fundamental quantity in physics. जो फिजिक्स में एक मौलिक मात्रक नहीं है उसके बारे में बताना है। टाइम, लेंथ, वेट या फिर मास। तो कौन सा इसमें से मौलिक आ, मात्रक नहीं है? तो देखिए टाइम भी होता है, लेंथ भी, मास भी, जो नहीं है वो है वेट यानी कि वजन। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, which of the following come okay is component is responsible for the formation of kidney stone. Kidney stone जो गुर्दे की पथरी होती है वो किस आ, किसकी बनी होती है? सोडियम क्लोराइड की, सिलिकेट, कैल्शियम ऑक्सालेट या फिर कैल्शियम बाइकार्बोनेट। किडनी स्टोन किसका जो है बना होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। गुर्दे की जो पथरी होती है वो बनी होती है कैल्शियम ऑक्सालेट की। थर्ड ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, कैल्शियम ऑक्सालेट। ओके, नेक्स्ट है, which among the following kind of lenses are used to treat astigmatism. Astigmatism को ठीक करने के लिए किस तरीके के लेंस का यूज किया जाता है? Concave lens, convex lens, bifocal lens या फिर सिलेंड्रिकल। तो किस तरीके का लेंस जो है एस्टिग्मेटिज्म को ठीक करने के लिए किया जाता है? तो देखिए राइट आंसर जो हो जाएगा या यहाँ पे सिलेंड्रिकल लेंस जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, सिलेंड्रिकल, फोर्थ ऑप्शन जो है सही होगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, which is the most abundant inert gas in the atmosphere of earth. पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे प्रचुर मात्रा में निष्क्रिय गैस कौन सी है? हीलियम, नियॉन, आर्गन या फिर जिनोन।
तो राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे प्रचुर मात्रा में जो निष्क्रिय गैस है वो है आर्गन। ठीक है, थर्ड ऑप्शन। अगला देखते हैं, Which of the following gases is used in manufacturing of vanaspati ghee from vegetable oil? इनमें से कौन सी गैस का उपयोग जो है वनस्पति तेल से वनस्पति घी के को बनाने में किया जाता है? Hydrogen gas, helium gas, oxygen या फिर नाइट्रोजन। तो यहाँ पे पूछा गया जो वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनता है वो किस गैस का यूज जो है उसमें किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन गैस का। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, which layer of the atmosphere is also called ozonosphere? वातावरण की कौन सी परत है जिसे ओजोनोस्फीयर भी कहा जाता है? एक्सोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, ट्रोपोस्फीयर या फिर मीजोस्फीयर। ओजोनोस्फीयर कौन सी कहलाती है? तो देखिए अगर हम देखें ओजोन की अगर हम बात करें तो ये पाया जाता है समताप मंडल में। ठीक है, सबसे नीचे कौन सी होती है? क्षोभ मंडल होती है, फिर समताप मंडल होती है और फिर मध्य मंडल होती है। तो समताप मंडल में जो है ओजोन की परत पाई जाती है। ठीक, तो राइट आंसर जो यहाँ पे हो जाएगा वो हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर। स्ट्रेटोस्फीयर को ही क्या कहते हैं? समताप मंडल। ओके, नेक्स्ट चलिए, Mission Indradhanush is related with children safety, children vaccination, e commerce या फिर राइस एक्सपोर्ट। मिशन इंद्रधनुष बताना है कि ये किस चीज से रिलेटेड है। तो मिशन इंद्रधनुष क्या है? चिल्ड्रन वैक्सीनेशन, बच्चों के टीकाकरण को जो है ये कहा गया मिशन इंद्रधनुष। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, Guangzhou is the Chinese name of which city? Guangzhou बताना है कि ये किस शहर का चीनी नाम है। ऑप्शन है बीजिंग, कैंटोन, सिचुआन या फिर मंचूरिया। गुआंगझू किसका जो है चीनी नेम है, किस शहर का चीनी नाम है गुआंगझू? तो राइट आंसर हो जाएगा ये नाम है कैंटन का। ठीक है, नेक्स्ट चलिए, the only one of these neighbour of India that does not use the rupees as currency is. Bharat के इन पड़ोसियों में से केवल एक ही मुद्रा के रूप में रुपए का उपयोग नहीं करता है। मतलब अगर हम भारत के पड़ोसी देशों की बात करें तो रुपए का यूज जो है, हर एक की करेंसी जो है वो रुपया है। ठीक है, लेकिन कौन सा पड़ोसी देश है इनमें से कि जो रुपए का यूज नहीं करता, मतलब वहां की मुद्रा, वहां की करेंसी जो है रुपया नहीं है। ठीक है, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल या बांग्लादेश।
तो देखिए पाकिस्तान में कौन सी करेंसी यूज़ होती है? रुपया यूज़ होता है, श्रीलंका में भी, नेपाल में भी, ठीक है। तो जहाँ पे यूज़ नहीं होती है वो कौन सा है? बांग्लादेश में। बांग्लादेश में जो है कौन सी करेंसी यूज़ होती है? तो वहाँ पे यूज़ होती है टका, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे बांग्लादेश जो है सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। ओके, कंप्यूटर के क्वेश्चन है, देखिए फर्स्ट है टीसीपी का पूर्ण रूप, फुल फॉर्म बतानी है टीसीपी की। टीसीपी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो टीसीपी की फुल फॉर्म होती है transmission control protocol. Transmission control protocol जो है टीसीपी की फुल फॉर्म होती है, ठीक है। फिर आती है यूआरएल। यूआरएल की फुल फॉर्म क्या होती है? Uniform resource locator. Uniform resource locator, ये होती है यूआरएल की फुल फॉर्म। नेक्स्ट चलते हैं, a dash means the rules applicable to a network. किसका अर्थ है किसी नेटवर्क पर लगने वाला नियम? तो देखिए नेटवर्क पर लगने वाले नियम को कहा जाता है प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल्स होते हैं रूल्स एंड रेगुलेशन, ठीक है। तो ये protocol means the rule applicable to a network, ठीक है। आगे पूछा गया डीएमएल, तो ये हमने इससे पहले वाले मॉक टेस्ट में की थी। डीडीएल और डीएमएल दोनों की बताई थी मैंने। डीडीएल होता है डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज और डीएमएल होता है data manipulation language. Data manipulation language, दोनों की ही याद रखिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक डाटाबेस में टप्पल का नंबर इसकी क्या कहलाती है? The number of tuples in a database is called. तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा cardinality. The number of tuples in a database is called cardinality, ठीक है। यहीं पे अगर पूछा जाता नंबर ऑफ एट्रीब्यूट, ठीक है, नंबर ऑफ एट्रीब्यूट पूछते तो वो हो जाता डिग्री, ठीक है, उसको क्या कहते हैं? डिग्री कहते हैं। यहाँ पे नंबर ऑफ टपल्स पूछा है तो ये हो जाएगी is called its cardinality. Okay, चलिए नेक्स्ट देखिए, if the derived class is struct then default visibility mode. अगर डिराइव्ड क्लास स्ट्रक्ट है तो डिफॉल्ट विजिबिलिटी मोड क्या होगा? प्रोटेक्टेड, पब्लिक, प्राइवेट या कोई नहीं। तो डिफॉल्ट विजिबिलिटी मोड आएगा यहाँ पे पब्लिक, अगर डिराइव्ड क्लास कैसी है? स्ट्रक्ट है। ओके, नेक्स्ट है one D array size of array is. Array का अगर साइज निकालना हो वन डायमेंशनल एरे में तो उसके लिए कौन सा फॉर्मूला हम यूज करते हैं? तो उसके लिए होता है upper bound minus lower bound plus one, ठीक है।
फर्स्ट ऑप्शन जो है सही रहेगा। अगला चलिए, dash H T M L tag is use to make text italic. कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है, आप उसे बनाना चाहते हैं इटैलिक में, तो उसके लिए हम किस टैग का यूज़ करते हैं? तो उसके लिए आई टैग यूज़ होता है। अगर आप उसी को टेक्स्ट को बोल्ड बनाने के लिए पूछा जाए तो उसके लिए हम बी यूज़ करते हैं और अंडरलाइन के लिए you tag होता है। ओके, तो आई जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी अर्थव्यवस्था में उत्पादन का स्वामित्व व्यक्तिगत होता है? In which one of the following type of economy are the factor of production owned individually? Socialist, mixed, capitalist या नन? तो राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे, उत्पादन का जो स्वामित्व होता है वो व्यक्तिगत होता है पूंजीवाद अर्थव्यवस्था में, यानी कि कैपिटलिस्ट में। ठीक है, अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थलबद्ध पोताश्रय है? Which one of the following is a landlocked harbour? Landlocked harbour इनमें से बताना है कौन सा है। तो राइट आंसर हो जाएगा विशाखापट्टनम। ठीक है, विशाखापट्टनम हार्बर जो है आ, ये क्या है, एक लैंडलॉक्ड हार्बर है और कहाँ पर है ये? आंध्र प्रदेश में। ठीक है, नेक्स्ट चलिए, निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए। यहाँ पे जो दिया गया है वो है घर, ईंट और पुस्तक। तो हमें बताना है कि यहाँ पे कौन सा जो है सही होगा। अब देखिए, घर किससे बनता है? ईंटों से बनता है। इसी तरीके से पुस्तक किससे बनती है? कागज से बनती है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, पेपर। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। In the following question select the odd number pair from the given alternative. कुछ पेयर दिए हैं, हमें उनमें से ओड को चुनना है, विषम संख्या को। तो देखिए पेयर है sixty five seventy eight, eleven twenty four, nineteen thirty four और फिफ्टी थ्री सिक्सटी सिक्स। तो देखिए इनका क्या निकाल सकते हैं हम, सबसे पहले डिफरेंस देख लेते हैं कि क्या पता डिफरेंस के अकॉर्डिंग निकाला हो। तो इसमें अगर आप डिफरेंस देखेंगे तो कितना आ रहा है, थ्री थर्टीन का आ रहा है। अगर इसमें डिफरेंस निकालते हैं तो यहाँ पर भी थर्टीन आ रहा है। यहाँ पर देखें तो अगर हम तो नौ में से चार, हाँ एक मिनट, पाँच पंद्रह, ठीक है, फिफ्टीन का है। इसमें अगर हम देखें तो थर्टीन का डिफरेंस है। तो यहाँ पे देखिए सबका डिफरेंस थर्टीन थर्टीन है, लेकिन थर्ड वाले का डिफरेंस फिफ्टीन है। तो राइट आंसर नाइनटीन थर्टी फोर जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट पे देखते हैं। How many rectangles are there in given figure. दी गई आकृति में आयत बताने हमें कि कितने आयत जो हैं इसमें हैं। तो देखते हैं काउंट करके, one two three four ठीक है, और एक ये पूरा बन रहा है फाइव, एक ये वाला पूरा है ऊपर सिक्स, एंड ये पूरा है सेवन। तो यहाँ पर टोटल सेवन, सेवन जो है रेक्टेंगल्स हैं। थर्ड ऑप्शन जो यहाँ पे सही हो जाएगा सेवन। ओके, नेक्स्ट देखिए, दी गई आकृति में एन युक्त फलक के विपरीत क्या आएगा, हमें बताना है। यहाँ पे A B N O M S दिया हुआ है, तो एन के विपरीत बताना है कि क्या जो है आने वाला है इसके अपोजिट। तो हम ऊपर से शुरू करते हैं। देखिए ए के अपोजिट क्या आएगा, एन आएगा। अगर बी के अपोजिट पूछा जाता तो बी के अपोजिट ओ आएगा और एम के अपोजिट एस आएगा। ठीक, तो ए के अपोजिट अभी यहाँ पे क्या आने वाला है, सॉरी एन के अपोजिट क्या आने वाला है, ए आने वाला है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या कहा है। A is the brother of P. A क्या है, ब्रदर है किसका, पी का। पी मदर है क्यू की, पी किसकी मदर है, क्यू की मदर है। Okay, and Q is the son of F. Q किसका सन है, एफ का सन है। ठीक है, यानी कि एफ जो है वो क्या है, पी का हस्बैंड है। तो एफ ए से कैसे रिलेटेड है, पी का भाई है ए, तो एफ का, एफ जो है क्या लगा, ए का जीजा, यानी कि ब्रदर इन लॉ। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ब्रदर इन लॉ। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, which of the following option is not true for unorganised sector. कौन सा विकल्प जो है असंगठित क्षेत्र के लिए सही नहीं है? No provision for overtime work, there is a provision for paid leaves, unsecure employment, largely outside the control of government. तो देखिए ऑर्गेनाइज सेक्टर में अगर हम देखें तो कौन कौन सा सही है यहाँ पे। ओवर टाइम वर्क का कोई प्रावधान नहीं होता है, असुरक्षित रोजगार होता है और अधिकांशतः सरकारी नियंत्रण से बाहर का होता है। लेकिन ये ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि there is a provision for paid leaves की उसमें जो है सवेतन यानी कि छुट्टी की भी जो है सैलरी दी जाए, ऐसा कोई भी प्रोविज़न या प्रावधान उसमें नहीं है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, which organisation formulate fiscal policy in India. कौन सी संस्था है जो भारत में राजकोषीय नीति तैयार करती है? Ministry of finance, NITI Aayog, reserve bank of India या स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। भारत में राजकोषीय नीति कौन सी संस्था के द्वारा तैयार किया जाता है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा। तो राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे वो हो जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, वित्त मंत्रालय के द्वारा जो है फिस्कल पॉलिसी तैयार की जाती है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, which among the following is not a function of Reserve Bank of India. कौन सा है इनमें से कार्य जो कि भारतीय रिजर्व बैंक का नहीं है? Monetary management, government debt management, foreign exchange management या एक्सेप्टिंग डिपॉजिट फ्रॉम कस्टमर। तो यहाँ पे जो आरबीआई का काम नहीं है वो बताना है। देखिए मॉनेटरी मैनेजमेंट का भी काम है, ठीक है, आरबीआई करता है। गवर्नमेंट डेबिट मैनेजमेंट, सरकारी ऋण का जो प्रबंधन है वो भी करता है, और फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट का। लेकिन डिपॉजिट एक्सेप्ट करना कस्टमर से ये आरबीआई का काम नहीं है, ग्राहकों से जमा स्वीकार करना आरबीआई का काम नहीं है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। In which year economic liberalisation took place in India. Bharat में आर्थिक उदारीकरण किस वर्ष में हुआ था? 1985 में, 1989, 1991 या 1993? इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन बताना है कि इंडिया में कब हुआ था आर्थिक उदारीकरण। तो राइट आंसर हो जाएगा 1991 में, 1991 में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, territory which is under the immediate political control of another state is called as. दूसरे राज्य के तत्काल राजनीतिक नियंत्रण के अधीन क्षेत्र को क्या कहा जाता है? कम्युनिटी, कॉलोनी, डिस्ट्रिक्ट या प्रोविनेंस, प्रोवियंस। तो क्या कहा जाता है दूसरे राज्य के तत्काल राजनीतिक नियंत्रण के अधीन क्षेत्र को? कॉलोनी कहा जाता है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, कॉलोनी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, प्रोविजन ऑफ एडमिशन और establishment of new state is given in which article of Indian constitution. तो पूछा गया कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नए राज्य के प्रवेश या स्थापना का प्रावधान दिया गया है? आर्टिकल 1 में, 2 में, 3 में या 4 में? किसी भी नए राज्य को बनाने का जो है प्रावधान किस आर्टिकल में है? आर्टिकल नंबर 2 में, अनुच्छेद 2 में जो है ये कहा गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, which was the most important Mahajanapada among the 16 known Mahajanapada. तो 16 महाजनपद हुए हैं टोटल, तो उनमें से जो सबसे महत्वपूर्ण महाजनपद बताना कि कौन सा था? मगध, कोशला, वत्स या अंग। सबसे जो फेमस हुआ महाजनपद, जो मुख्य महाजनपद था वो कौन सा था? मगध। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा मगधा। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखिए, in which historical text of India silver coins are mentioned as रुपया रूपा। मतलब भारत के किस ऐतिहासिक पाठ में जो है जो चांदी के सिक्के थे उन्हें रुपया रूप बताया गया है? उपनिषद में, पुराण में, अर्थशास्त्र में या फिर भगवत गीता में? चांदी के जो सिक्के थे सिल्वर कॉइन को रुपया रूप किस जो है ग्रंथ में बताया गया है? ये बताया गया है अर्थशास्त्र में। ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा अर्थशास्त्र।
ठीक, चलिए, Which one was at the fourth place among the four known वर्ण? देखिए चार वर्ण हुए हैं, ठीक है, चार वर्ण माने जाते थे पहले, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ठीक है, तो इनमें चौथे स्थान पर कौन सा है? शूद्र, क्षत्रिय, ब्राह्मण या वैश्य? तो चौथे स्थान पर थे शूद्र। ठीक है, तो शूद्र जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, Who was the founder of Satyashodhak Samaj? Satyashodhak Samaj के संस्थापक कौन थे? लाला लाजपत राय, महात्मा गांधी, ज्योतिबा राव फूले, राजा राम मोहन राय। सत्यशोधक समाज की जो है स्थापना किसने की थी, संस्थापक कौन थे? तो वो थे ज्योतिबा राव फूले। ठीक है, थर्ड ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, ज्योतिराव फूले। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, In which direction India is not bounded by the young fold mountain? किस दिशा में जो है भारत वलित पर्वत से घिरा हुआ नहीं है? तो देखिए उत्तर में भी है, ठीक है, उत्तर में वलित पर्वत हमने पढ़ा है, सबसे नया वलित पर्वत उत्तर में ही है, हिमालय। ठीक है, उसके अलावा उत्तर पश्चिम हो गया, उत्तर पूर्व और वेस्ट। तो इनमें से बताना कहाँ पर नहीं है। तो उत्तर पश्चिम से भी घिरा हुआ है, उत्तर से भी और उत्तर पूर्व से भी। तो जहाँ से नहीं है वलित पर्वत से घिरा हुआ वो है वेस्ट, यानी कि पश्चिम की तरफ से। ठीक है, अगला देखिए, Beyond the Dihang Gorge, the Himalaya bend towards south and make the eastern boundary of India, which is known as. Dihang घाटी के बाद हिमालय दक्षिण की ओर मुड़ता है तथा भारत की पूर्वी सीमा बनाता है, जिसे क्या कहा जाता है? शिवालिक, पीर पंजाल, हिमाचल या पूर्वांचल। तो देखिए इसमें क्या कहा गया कि हिमालय किस तरफ मिलता है? दक्षिण की ओर मुड़ता है और भारत की कौन सी सीमा बना रहा है? पूर्वी सीमा बना रहा है। तो इसे क्या कहा जाता है? पूर्वांचल कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा पूर्वांचल। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए, The entire northern plain of India are made of which type of soil? Bharat का जो संपूर्ण उत्तरी मैदान है ये किस तरीके की मृदा से बना है? Alluvial soil, black soil, laterite soil, arid soil. तो भारत का जो उत्तरी मैदान है ये बना है ओलिवी, ओलिवियल सॉइल से, यानी कि जलोढ़ मृदा से जो है ये बना हुआ है उत्तर का मैदान। ठीक है, जलोढ़ मृदा जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। तो ये था आज का mock test, mock test number nine. Thank you so much.